तो यार, आज का हमारा मुद्दा ये होने वाला है कि ड्रैगन बॉल सुपर की नई सीरीज कब आएगी, जो मोरो का नया आर्क चालू हुआ है वो एनिमेट होके कब आएगा और सुपर के एपिसोड फिर से कब चालू होंगे। अब तो डेढ़ साल के भी ऊपर हो चुका है सुपर को बंद होते हुए और ब्रॉली मूवी का भी वक्त हो चुका है काफी, और कंपनी कोई खबर नहीं ला रही कि वापस से सीरीज कब लौट के आएगी। देखते देखते पूरा 2019 गुजर गया और अब आने वाला है 2020, पर 2020 में भी कोई अता पता नहीं कि लौट के आएगा या नहीं। बीच में खबर उड़ी थी कि हाँ जुलाई में आएगा, जुलाई में आएगा, पर जुलाई में नहीं आया। कुछ रीजंस थे जिसके वजह से पोस्टपोन कर दिया गया, पर कोई वैलिड रीजन नहीं मिला कि पोस्टपोन हुआ क्यों। एक सोर्स की माने तो जो ड्रैगन बॉल सुपर का जो पूरा स्टाफ था वो वन पीस मूवी पर काम कर रहा था, जिसके वजह से ड्रैगन बॉल सुपर को डिले कर दिया गया। देखो सोर्स की बात छोड़ो, मुझे एक बात मालूम पड़ गई है, तुम कितने भी बड़े सोर्स लगा लो, पर जब तक टॉय एनिमेशन ये खुद नहीं कहता कि ड्रैगन बॉल सुपर लौट के आने वाला, तब तक तुम कुछ बोलो ही मत। पर मैं यहाँ कोई कंफर्मेशन नहीं देने वाला, ये सिर्फ और सिर्फ मेरी अजम्पशन है कि मुझे क्या लगता है कि ड्रैगन बॉल सुपर फिर से कब वापस से लौट के आएगा। मेरी अजम्पशन गलत भी हो सकती है और सही भी, पर मैं कोशिश करूंगा जो भी बात हो उसमें फैक्ट्स हो, लॉजिक हो और आंकड़ों के हिसाब से बॉक्स। तो अब आते हैं मेन मुद्दे पर। सबका सवाल ये है ड्रैगन बॉल सुपर की अनाउंसमेंट अब नहीं होगी तो कब होगी? दो साल गुजर गए देखते देखते, अब कितना और ज्यादा रुकना पड़ेगा। देखो कुछ महीनों बाद आने वाला है दिसंबर में जंप फेस्टा। अब जंप फेस्टा क्या होता है समझ लीजिए, जापान में एक इवेंट की तरह होता है जहां सभी पॉपुलर एनिमे जो होते हैं वो आके अपने फ्यूचर प्रोजेक्ट को लेके बात करते हैं। तो इसमें लगातार जब से सुपर चालू हुआ है तब से हर साल दिसंबर में ये फेस्ट 19 या 20 तारीख को होता है और कुछ ना कुछ तो ये अनाउंसमेंट करता है। लास्ट टाइम 2018 के दिसंबर में मोरो की आर्क की अनाउंसमेंट हुई थी, उससे पहले वाले दिसंबर में ब्रॉली मूवी के ट्रेलर को लेकर कुछ आया था और उससे भी पहले वाले दिसंबर में टूर्नामेंट ऑफ पावर का हमें ट्रेलर दिखाया गया था। तो अब की जो दिसंबर आने वाला है ये बार क्या होगा फिर? ज्यादा से ज्यादा लोग यही एक्सपेक्टेशन रख रहे हैं कि हो सकता है मोरो के आर्क का 30 से लेकर 40 सेकंड का ट्रेलर आए। अगर वो नहीं आया तो कम से कम हमें ये पता लग जाए कि सुपर लौट के फिर से कब आएगा। और अगर वो भी पता नहीं लगा, ना तो ट्रेलर मिला ना तो ये मालूम पड़ा कि लौट के कब आएगा, तो एटलीस्ट ये इन्फो मिल जाए कि आखिरकार ड्रैगन बॉल वाले कर क्या रहे हैं और चाह क्या रहे हैं। सीरीज देने का प्लान भी है कि नहीं, या वो चाहते हैं हम दो तीन साल और इंतजार करें और वो एक और मूवी पर काम करें और उसके बाद सीरीज लौट के आएगी। क्योंकि हाल ही में तुमको पता होगा खबर निकल के बाहर आई थी ड्रैगन बॉल के ऑफिशियल्स की तरफ से कि आने वाले फ्यूचर में वो एक ड्रैगन बॉल की मूवी लेके आने वाले हैं। जो चीज वो ब्रॉली मूवी में नहीं कर पाए वो इस आने वाली मूवी में वो करेंगे। पर उन्होंने ये नहीं बताया वो मूवी कौन सी होगी और आएगी तो कब आएगी। और मैं गारंटी नहीं देता ये बात की, ये दिसंबर में जैसे लगातार तीन साल पैनल रहा है ड्रैगन बॉल सुपर का, तो ये साल भी वो कुछ ना कुछ तो अनाउंसमेंट करेंगे, ऐसा फिक्स नहीं है। एक महीने बाद सबकी लिस्ट निकल के आएगी पैनल्स की, अगर उसमें ड्रैगन बॉल का नाम रहा तो समझ लो कुछ ना कुछ तो मिलेगा, और अगर उसमें कुछ नहीं रहा तो समझ लो ड्रैगन बॉल के नाम पर हमको लॉलीपॉप मिलेगा। तो उसके लिए तुम मेरी एक महीने की बाद की वीडियो का इंतजार करना। अगर रहेगा ड्रैगन बॉल का नाम तो तुम्हें जितना जल्दी हो सकेगा उतने जल्दी अपडेट कर दूंगा। ये तो हो गई हमारी पहली अजम्पशन। अब आते हैं दूसरी अजम्पशन पर, जापान में जो टाइम पर ड्रैगन बॉल सुपर आया करता था उसका टाइम था सुबह साढ़े नौ बजे, नाइन थर्टी ए एम। ये जापान का टाइम है, इसको इंडिया से कंपेयर मत करना। अगर तुम इंडिया से कंपेयर करोगे तो यहाँ के हिसाब से होता है सुबह के लगभग साढ़े पांच बजे। तो ये टाइम स्लॉट पर जब ड्रैगन बॉल सुपर खत्म हुआ टूर्नामेंट ऑफ पावर के आर्क के दौरान, तो उसके खत्म होने के बाद उसके टाइम स्लॉट को दूसरे एनिमे ने ले लिया जिसका नाम था गीगीनो किटारो। मुझे माफ करना अगर मैंने गलत नाम लिया तो, पर किटारो उसका करके नाम है, इतना मुझे कंफर्म है एटलीस्ट। तो डीबीएस खत्म होने के बाद जो वक्त पर डीबीएस आया करता था, ये वाले एनिमे ने ये वाला टाइम स्लॉट ले लिया। और अभी हाल ही में एक अनाउंसमेंट हुई है, जो किटारो जो एनिमे चल रहा है, जो साढ़े नौ बजे आ रहा है, उसका फाइनल और आखिरी आर्क चालू होने वाला है और आखिरी आर्क पूरा होने के बाद वो खत्म हो जाएगा। अब उसका आखिरी आर्क कब खत्म होगा डिपेंड करता है उसके आखिरी आर्क में चैप्टर्स कितने होंगे, एपिसोड्स कितने होंगे, और इसका आखिरी आर्क शायद चालू होने वाला है नवंबर या दिसंबर से। तो आखिरी आर्क में अगर एपिसोड इसके हुए भी तो मेरे ख्याल से पचास से लेके साठ एपिसोड तो होंगे ही। तो देखा जाए तो ये हो गया पचास से लेके साठ हफ्ता, क्योंकि हर संडे सिर्फ इसका एक ही एपिसोड ब्रॉडकास्ट किया जाता है। तो ऑब्वियस ही बात है आखिरी आर्क जब इसका चालू होगा हमको जितने एपिसोड इसके होंगे उतना ज्यादा इंतजार करना पड़ेगा। और एक बार ये फिर खत्म होगा तो जो टाइम स्लॉट होगा सुबह नाइन थर्टी ए एम का वो खाली हो जाएगा, जो कि ड्रैगन बॉल सुपर का टाइम स्लॉट है। और ड्रैगन बॉल सुपर को भी कमबैक करना है, आज नहीं तो कल, पर कमबैक करना है। और उसकी manga भी ऑनगोइंग है और ऐसा कोई दूसरा एनिमे भी चालू नहीं है जिसको हम ड्रैगन बॉल के टाइम स्लॉट में फिट कर दें। इसलिए माना यह जा रहा है किटारो के खत्म होने के बाद ड्रैगन बॉल सुपर को वो टाइम स्लॉट में लाया जाएगा और किटारो का अगले साल तक खत्म होना तय है। ऑलरेडी उसके आखिरी आर्क की अनाउंसमेंट हो चुकी है, पर यह तय नहीं है कि उसके टाइम स्लॉट पर आएगा क्या फिर। और मैं कोई नहीं होता ये तय करने वाला कि उसमें ड्रैगन बॉल सुपर फिर से आएगा। ये सिर्फ और सिर्फ मेरी अजम्पशन है, हमारा केस स्टडी है, नथिंग एल्स। ये वीडियो सिर्फ उनके लिए है जो मुझसे पूछते हैं कि भाई आपको क्या लगता है कि ड्रैगन बॉल सुपर फिर से कब लौट के आएगा। तो यही है मेरा जवाब फिलहाल के लिए उनके लिए, या तो जंप फेस्टा या तो किटारो खत्म होने के बाद। अगर उसमें भी नहीं आया देन प्रे टू गॉड कि डीबीएस वापस आ जाए। उसके बाद मैं खुद कुछ नहीं कह सकते कि ड्रैगन बॉल सुपर फिर से कब लौट के आएगा। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करो, जिससे डीबीएस जब फिर से लौट के आए तो उसके रिव्यू आगे आने वाले एपिसोड में क्या होने वाला है वो तुमको मालूम पड़ता रहे। और जब तक ड्रैगन बॉल सुपर नहीं चालू हो जाता तो यार manga तो एंजॉय कर सकते हो तुम लोग। manga तो रियल स्टोरी पर पूरी बेस्ड है। ऑलरेडी मैंने इसके ऊपर पूरी की पूरी वीडियो बना चुका हूँ, तुम जाके ऊपर आई बटन में वीडियो फ्लैश हुई होगी, पूरी मोरो की सीरीज देख सकते हो। तो हाँ यार आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई तो लाइक करो और कमेंट करके बताओ कि कैसी है मेरी अजम्पशन, और चैनल को सब्सक्राइब करो। और उससे ज्यादा अगर तुमको अपडेट रहना है ड्रैगन बॉल के बारे में तो मेरे इंस्टाग्राम को जाके फॉलो करो, क्योंकि कभी कभी ऐसा रहता है मैं छोटे छोटे अपडेट के बारे में वीडियो नहीं बना सकता तो मैं उधर ही स्टोरी डाल दिया करता हूँ। Link in the description box. तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तो नमस्ते, खुदा हाफिज, सत श्री अकाल एंड गुड बाय।